आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
एवरीवन, क्वेश्चन कहता है name each of the following species and indicate which member of each pair is more stable. And आप इस क्वेश्चन में बताना है कि इन दोनों फॉलोइंग स्पीसीज में से जो गिवन है इसमें सबसे ज़्यादा स्टेबल कौन सा होगा कंपाउंड। तो देखिए ये जो है ये एलाइल, एलाइलिक कार्बोकेटायन है, एलाइलिक कार्बोकेटायन, ओके। एंड जब भी डबल बॉन्ड के ऊपर कोई चार्ज प्रेजेंट होता है तो उसको हम बोलते हैं विनाइलिक, विनाइलिक कार्बोकेटायन। देखिए एलाइलिक कार्बोकेटायन देखिए अगर हम C H two double bond C H C H two plus, इसमें क्या होता है, इसमें हो सकता है रेजोनेंस, ठीक है, इसमें हो सकता है plus R effect. And plus R effect क्या करता है, कार्बोकेटायन को स्टेबल बनाता है, तो इसीलिए ये मोर स्टेबल हो जाएगा। इसका जो रेजोनेटिक स्ट्रक्चर अगर हम देखें तो हो जाएगा C H two plus C H double bond C H two, ठीक है। ये सेकेंड रेजोनेटिक स्ट्रक्चर है एलाइलिक कार्बोकेटायन का, इसीलिए ये सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा। लेकिन अगर हम विनाइलिक कार्बोकेटायन देखें C H plus double bond C H C H three, ये जो है ये टोटल विनाइलिक कार्बोकेटायन है, ये भी और ये भी, बट यहाँ पे कोई भी रेजोनेंस नहीं है, नो रेजोनेंस, और इसमें कोई भी, इसमें सिर्फ प्लस आई इफेक्ट इस मिथाइल ग्रुप का लग रहा है, प्लस आई इफेक्ट, और कोई भी रेजोनेंस नहीं है, इसीलिए ये क्या हो जाएगा, लेस स्टेबल, क्योंकि प्रियोरिटी जो होती है वो रेजोनेंस का सबसे ज़्यादा होता है देन प्लस आई इफेक्ट, ठीक है। ये आपका प्रियोरिटी ऑर्डर, इसी की वजह से एलाइलिक कार्बोकेटायन सबसे ज़्यादा स्टेबल हो गया और इसमें प्लस आई इफेक्ट होते हुए भी ये लेस स्टेबल है। Thank you so much.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।